असलाम अलेकम सातियों मैं हूँ आपकी होस्ट राबया बसरी आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई वीडियो दोस्तों पिछले कुछ दिनों से हर पाकिसानी के जहिन में ये सवाल उठ रहोगा कि आखर के इंटॉर्णमन्ट बोर्ड एलेक्शन क्या होता है आजकर हर किसी के जहिन में इस किसम के सवालात आ रहे हैं कि टॉर्णमन्ट इलेक्शन क्या होता है इसकी जरूरत क्यों पेश आती है और इसकी साख्त कैसी होती है इन सब सवालात के जवाबात को समझने के लिए में इस वीडियो को लास्ट तक देखिए गया और जिन साथियों ने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया वो पहले मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लें और गंटी के ब्रेंबर क्लिक करना मत पुरेगा ताके में इस आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आ इस लाके को कैंट अरिया भी कहा जाता है आपने एकसर सुना होगा के कैंट अरिया में ये हुआ वो हुआ वगयरा इस कैंट अरिया में मिल्टरी के साथ साथ सिविलियन यानी आम लोग भी रहते हैं और हर कैंट का एक मखसूस बांडरी मकरर किया गया होता है यानी जिस तरह एक यूनियन कॉंसल की हदूद होती है इसी तरह से कंटोन्मेंट को किसी की मदाखस से बचने के लिए इसक्या एक अपना बल्दियाती निजाम होता है और बकाइदा इलेक्शन होता है और इलेक्शन में सिर्फ वो लोग हिस्सा ले सकते हैं जो मतलका कैंट का रहा हो और इसमें रिजिस्टर्ड हो ये निजाम बहुत पहले से आ रहा है तकरिबन 1864 से पहले बरे सगीर में इस इंतखबात में सिर्फ मिल्टरी के लोग हिस्सा ले सकते थे और वो ही कानून साजी करते थे लेकिन इसके बाद एक कानून नाफिस किया और हर कैंट के लिए ए एक मिजिस्ट्रेट का वजूद क्याम में लाया गया 1924 में एक और कानून नाफिस किया गया कि मिल्टरी के साथ साथ मुटल का वाम भी इसमें हिस्सा ले सकती है अब आते हैं इसकी साथ पर मुल्क भर में टोटल 42 के अन्टॉर्मन बोर्ड मुजूद हैं जिसमें 19 पंजा 9 केपिके 8 सिंद 3 बलोचिस्तान और 3 गलगत में मुजूद हैं और इन तमाम 42 बोर्ड को मजीद 212 वार्ड में तक्सिम किये गया है और इनके साथ तकरीबन 21 लाख वोटर्स रिजिस्टर्ड हैं तमाम के तमाम बोर्ड वजारत दिफार के जेरे निगरानी काम करते हैं इसम अगर किंटर्मन के अबादी एक लाख या इस से ज़्यादा हो तो इसका एक सदर होगा और वो या तो हाजिर सर्विस करनल होगा या बरिगेडी होगा इसको स्टेशन कमांडर भी कहा जाता है इसके साथ एक हेल्थ आफिसर मेंटेनस इंजिनियर मजिस्ट्रेट नो स मतलका बोर्ड का इंतजाम चलाएगी और दूसरी किसम ये वो बोर्ड होते हैं जिसमें अबादी पचास हजार से ज्यादा और एक लाख से कम हो तो इसका भी एक सदर या स्टेशन कमांडर होता है एक हेल्थ आफिसर एक मेंटेनस इंजिनियर एक मिजिस्ट्रेट चार इसका भी एक सदर या स्टेशन कमांडर होता है एक हेल्थ आफिसर मेंटेनस इंजिनियर एक मिजिस्ट्रेट एक नमजद आफिसर और दो मुन्तखिम इमरान होते हैं अफियारात क्या होते हैं अब आपको ये बिदाते चले कि आखिर के आखिर का आफिसर के अखिर आफिस को नाफिज करना और करना चोटे कांड को लागू करना केंटोन्मन की कार करदगी का जाइजा लेना जी तो साथिotIR यह पांच इकियारात होते हैं जो मतलका केंटोन्मन को दी यह जाते हैं और इस काबिना को इसका पबन्त मिना जाता है के वो इन पर अमल दरामज करवाएं तो उमीद है साती हो अब आप लोगों को जो सवालात थे असका आज की वीडियो में जवाब बिल गया होगा कि केंटन्मीर बोर्ड क्या होती है और एक्रियूस क्या होते हैं आर बीज नियू सोशल डाउंड अप और मैं इसी तरह से आपके लिए इंफर्मेटिव वीडियो लेकर हाजिर होती रहूंगी बहुत शुक्रा साथियो फी इमानिल्लाव